हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी शरीर में एक ऐसा लक्षण जो काफ़ी ट्रांसपेरेंटली बता देता है कि आपको गर्भधारण क्यों नहीं हो रहा है। फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि हम इन एक लक्षण को पहचान नहीं पाते हैं और बहुत सारे दवाइयों का सेवन कर लेते हैं, बहुत सारा पैसा भी खर्चा हो जाता है। लेकिन क्या पैसे खर्च करना, क्या दवाइयाँ खाना एक बेस्ट सोल्यूशन है? जी नहीं, दवाइयों से आपकी प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक नहीं होने वाली है। और जो लक्षण मैं आज के वीडियो में बताने वाली हूँ वो अक्सर इनफर्टिलिटी फेस कर रही महिलाओं के शरीर में देखा ही जाता है। ये है आपके डिस्चार्ज से जुड़ी हुई प्रॉब्लम। अगर आपको स्लेटी कलर का, अगर आपको ग्रीन कलर का, अगर आपको भूरे रंग का या फिर अगर आपको काफ़ी ज़्यादा पीले रंग का डिस्चार्ज होता है, और ये महीने में कभी भी हो सकता है, किसी भी वक्त हो सकता है, किसी महिला को ज़्यादा किसी महिला को कम हो सकता है। अगर ऐसा कोई डिस्चार्ज आपको फील होता है, निचले अंगों से दिखता है आपको, तो आप समझ जाइए कि आपका प्रजनन अंग बिल्कुल भी सही नहीं है और ये मेडिसिन से ठीक नहीं होगा। इसके लिए कुछ लाइफस्टाइल में बदलाव करने होंगे, कुछ ऐसे खान पान में बदलाव करने होंगे जो अंदर से आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को अच्छा मजबूत बनाए रखे। और डिस्चार्ज एक बहुत मेन पार्ट होता है अगर कंसीव करना है, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो डिस्चार्ज होता है वो आपके सर्विक्स को, मुंह को बहुत ज़्यादा मुलायम रखता है, लचीला रखता है, स्पर्म्स को अंदर तक ले जाने में हेल्प करता है एक के पास तक। और जिन महिलाओं को डिस्चार्ज संबंधित समस्या होती है उनकी ovulation खराब होती है, उनके ovulation के साथ साथ जो एग होता है वो भी खराब बनता है, क्योंकि ये जो डिस्चार्ज है, ये जो इन्फेक्शन है वो कई बार आपके बच्चेदानी तक भी पहुंच जाता है। इसलिए इसको बिल्कुल भी लाइटली नहीं लेना चाहिए। इस डिस्चार्ज के साथ साथ कई सारी महिलाओं को फीवर होना, शरीर के कई सारे हिस्सों में जैसे कमर में, निचले अंगों में दर्द होना, बहुत ज़्यादा जलन की प्रॉब्लम होना, संबंध बनाते वक्त काफ़ी तेज पेन होना, ये सब विकार प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाते हैं। तो ऐसी कंडीशन में महिलाओं के हेल्थ के साथ महिलाओं को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। और बात जब आपके कंसेप्शन की है तब तो इसे बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। दोस्तों, आजकल के लाइफ स्टाइल में काफ़ी आम बात है इन्फेक्शन का होना, क्योंकि फ्रेंड्स प्रॉपर हाइजीन ना मेंटेन करना, ओवर स्ट्रेस होना, ये सभी चीज़ें मिलकर आपके इन्फेक्शन का कारण बनती है। और इस इन्फेक्शन को हम ईस्ट इन्फेक्शन या फिर urinary tract infection, UTI infection भी कहते हैं। बेसिकली ये हार्मोन्स के चेंज होने की वजह से भी होता है। अगर हार्मोन्स डिस्टर्ब है तो भी इन्फेक्शन बार-बार होता है। इसीलिए फ्रेंड्स आपको आज से ही आपके खाने की चीज़ों में विटामिन सी, प्रोबायोटिक चीज़ें और इसके अलावा एंटीफंगल, एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर चीज़ों का सेवन करना पड़ेगा। तो इसको हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर लेंगे। सबसे पहले खाने पीने की चीज़ों में आपको क्या लेना है। आपको खाने की चीज़ों में प्रतिदिन आपको लेना है कर्ड, यानी दही, जिसमें प्रोबायोटिक चीज़ें होती हैं, तत्व होते हैं जो इन्फेक्शन से महिलाओं को बचाते हैं। तो एक कटोरी दही का सेवन आज से ही चालू करिए। इसमें गुड बैक्टीरिया होने की वजह से ये आपकी इम्यून सिस्टम को भी बढ़िया रखता है और मजबूत बनाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स विटामिन सी के लिए आप संतरे का सेवन कर सकती हैं। डेली एक संतरे का सेवन करना स्टार्ट करिए या फिर उसके जूस का भी सेवन कर सकती हैं। आप नींबू का सेवन कर सकती हैं जिसमें बहुत ज़्यादा विटामिन सी होता है, बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होता है। तो आप संतरा या नींबू दोनों में से जो भी आपके पास ऑप्शन है उसे ज़रूर चूज़ करें। इसके अलावा अब जानते हैं फ्रेंड्स कि आपको अगली स्टेप क्या उठानी है। देखिए फ्रेंड्स, जहाँ पे आपको इन्फेक्शन है उस बॉडी के पार्ट को क्लीन रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये आप कर सकते हैं अजवाइन के वाटर से या फिर नीम के पानी से। अब इन दोनों ही चीज़ों को कैसे प्रिपेयर करना है, तो करीब एक से दो लीटर पानी लेना है। एक चम्मच या दो चम्मच अजवाइन का मिलाकर उबाल लीजिए। पानी ठंडा कर कर छान कर जब आप वॉशरूम यूज़ करेंगे तब आपको आपके इन्फेक्टेड एरिया को इससे वॉश करना है। फिर कॉटन कपड़े से इसको पोंछ लेना है अच्छे से और उसके बाद फ्रेंड्स आपको हाइजीन मेंटेन रखना है, यानी साफ सुथरे पैंटी का यूज़ करना है। या फिर आप नीम वाटर बना सकती हैं, सेम मेथड होगा। आपको नीम के कुछ लीव्स लेने होंगे, एक दो लीटर पानी के अंदर इसे उबालना होगा, फिर ठंडा कर लीजिए, छान लीजिए और इसे भी वॉशरूम जाते वक्त आप इस्तेमाल करिए धोने के पानी से। क्योंकि फ्रेंड्स जो नीम है या फिर जो आजमाइन है ये एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर है, तो ये इन्फेक्शन को दूर करने के लिए काफ़ी कारगर है। बहुत प्राचीन जमाने से इसका प्रयोग किया जाता है नेचुरली आयुर्वेदिक तौर पे। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको कोकोनट नारियल तेल का इस्तेमाल करना है। नारियल तेल किसी भी चर्म रोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। चमड़ी पे किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन होता है तो नारियल तेल बहुत ही ज़्यादा अच्छे से उसको ठीक करने में हेल्प करता है। नारियल तेल किसी भी तरह का इन्फेक्शन बढ़ने भी नहीं देता है। तो आप जब वॉशरूम यूज़ करेंगे, कॉटन कपड़े से पोंछ लेंगे अपने प्राइवेट पार्ट को, उसके बाद नारियल तेल को अप्लाई कर लीजिए ताकि वो जो एरिया हो वो नर्म रहे और वो हाइजीन मेंटेन करे, आपको किसी प्रकार का इन्फेक्शन ना होने दे। इसके अलावा थोड़ी बहुत साफ सफाई पे भी ध्यान रखना होगा। बहुत लॉन्ग टाइम तक आपको किसी भी अंडर पैंट को नहीं पहनना चाहिए, यानी पाँच छः घंटे में अपने पैंटी को चेंज कर लीजिए। बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज हो रहा है तो फ्रेंड्स आप जो हैं पैड्स का भी इस्तेमाल कर सकती हैं, जो काफ़ी ज़्यादा थिन पैड आते हैं, केवल डिस्चार्ज में यूज़ करने लायक होते हैं, तो उन पैड्स का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके अलावा कोई भी खुशबूदार प्रोडक्ट जैसे कि खुशबूदार साबुन हो गया, वो आपको आपके प्राइवेट पार्ट में नहीं लगानी चाहिए, इससे इन्फेक्शन बढ़ने का ज़्यादा खतरा होता है। तो I really hope कि ये सारे रेमेडीज़ को यूज़ करके आप बहुत तुरंत हेल्दी हो जाएंगे। और फ्रेंड्स, हेल्दी रखना आपके निचले अंगों को मस्ट है, ज़रूरी है, क्योंकि वही एक जरिया है जहां से जो सेल होते हैं, जो मूवमेंट होती है जब आप संबंध बनाते हैं, उसके अंदर जाने की कैपेबिलिटी होती है, क्षमता बढ़ती है। अगर आपका ही हेल्थ सही नहीं है, इन्फेक्शन से घिरी हुई है, तो वो सेल वहीं पे मर जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे, फिर गर्भधारण करने में भी दिक्कत होगा। तो I really hope कि छोटी सी वीडियो में बहुत सारी नॉलेज मिली होगी। आप अपने आप को हेल्दी रखेंगे। कंसीव करने के लिए अपने आप को किस तरीके से रेडी करना है, प्रॉब्लम से कैसे बच के रहना है, वो सब कुछ आप जान चुकी हैं। और इन्फेक्शन एक बहुत मेन जो है पॉइंट है, आजकल के लाइफ स्टाइल में बहुत आम बात हो गई है कंसीव करने को लेकर के, और इसके पीछे मेडिसिन खाते रहते हैं, पैसे खर्च करते रहते हैं, उससे लॉन्ग टाइम के लिए आपको फ़ायदा नहीं मिल पाता है। अगर आपके फिर भी कोई मन में प्रश्न है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे लिख दीजिए, या फिर इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए, या फिर फेसबुक पेज पे फॉलो करके भी मैसेज कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। आप अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care guys, thanks for watching.